प्रव्म को सॉल करते हैं, question क्या कहता है, question कह रहा है कि the average of 11 number is 63, if the average of first 6 number is 60 and the last 6 number is 65, the 6th number is, क्या कह रहा है question में, 11 number का average बता रखा है 63, कहता है कि जो पहली 6 numbers है, उनका average 60 है, और जो last के 6 number है उनका average 65 है, तो हमसे कह रहा है कि छठा number क्या होगा वो बता है, तो हमें क्या करना होगा 6 number find out करने के लिए, हम सबसे पहले find out कर लेते हैं, sum 6 number का, first 6 number का sum find out कर लेते हैं, उसी के साथ हम find out करेंगे sum last 6 number का, ठीक है, और sum find out करेंगे हम 11 numbers का, ठीक है, इन दोनों sum को, हम add कर देंगे, उसमें से ये वाले sum को minus कर देंगे, 11 वाले sum को, तो हमें 6 number मिल जाएगा, तो 6 number के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, 6 number के लिए, हमें sum of first 6 number plus sum of last 6 number minus sum of 11 numbers करना होगा, तो sum of first 6 number कैसे निकालेंगे हम, हमारे पास कितने numbers हैं, 6 हैं, ठीक है, और ये, इसका average कितना है, 60, plus last 6 number का average है 65, 6 into 65, 11 numbers का average कितना है, 63, 11 into 63, ठीक है, अब इसको simplify कर लेते हैं, 6 into 60 कितना हो जाएगा, 360 हो जाएगा, plus 6 into 65 कितना हो जाएगा, 390 हो जाएगा, minus 11 into 63 कितना हो जाएगा, 693 हो जाएगा, इन दोनों values को add करेंगे कितना हो जाएगा, 750 हो जाएगा, minus 693, जो 6 number निकल के आएगा, 6 number आएगा, वो कितना आने वाला है, 57 को minus करने के बाद, तो option 157, जो है 6 number है, इस question का,